बीदा पेपल, हम भारत के लोग रास्ता ना कठिन है, ना ही रास्ता लंबा है बस सोचने और समझने की देर है जगड़ा इस बात का है कि मेरे छाते के नीचे या मेरे संग्ठन के नीचे आ जाएं सारे लोग आपके संग्ठन के नीचे आना या आपके साथ आने से समस्य अगर सौल्व होती तो बहुत पहले हो गई होती दरसल किसी के संग्ठन के नीचे आने से या किसी के संग्ठन के नीचे काम करने से समस्या स्वल्व नहीं होने वाली है सभी को संविधान के नीचे आना पड़ेगा सारे संग्ठनों को, सारे लोगों को तब समस्या स्वल्व होगी सम्विधान के नीचे आने का मतलब क्या है सम्विधान के नीचे आने का मतलब है कि आप अपने संग्ठनों में सम्विधान के नियम डालिए व्यक्ति बाद को हटाईए और जो गण परिशद है जो संग परिशद है जो collective effort है collective leadership है उसको adopt कीजिए इसको open कीजिए और लोगों में यकीन दीजिए विश्वास दीजिए कि आप भारत के सभी लोगों के लिए काम कर रहे है जब सब लोगों का एक ही सम्विधान होगा और एक ही बात होगी और उसमें व्यक्ति बाद नहीं होगा तो फिर लालच की कोई गुंजाइस बच्ची की नहीं अभी लालच क्या है अभी लालच है कि मैं संग्धन का प्रधान रहूं जिनकी रोजी रोटी संग्धन से चलती है वो कहते हैं कि मैं संग्धन का प्रधान रहूं जिनको इज़च चाहिए वो चायते हैं कि मैं संक्तरनगा प्रिधान रहूं इन्हें समस्यां की वैसे हमारा नुपसान हो रहा है जब सब संविधान के नीचे आ जाएंगे और अपनी अपनी जितनी भी संस्ता हैं संग्ठर ने उनको समयधान के तहत काम करेंगे तो लालश खतμ हो जाएगा, फिर सब्हका चुनाब होगा फिर तो मनोनित होने का काम खत्म हो गया जब मनोनित कोई होगा ने चुनाब उसी का होगा जो ज्यादा काम करेगा तोजिवोंगे बोट सारे डालेंगे जो निकम्बा आदमी है जो सिफार्च ये भाग जाएगा तो फिर उसमें कहीं लालच की कोई जगह रही ये नहीं तो लोगों की सोच बदलेगी अभी लोग जो सोच रहें संक्ठरों में वो अपने तक्सीमित है वो संक्ठरों के विकास या लोगों के विकास के वारे में नहीं सोचते वो अपने विकास के वारे में सोचते हैं कि मेरी पोजिशन मैंटन रहे बड़ी मुस्किल से तो मिली है देखो मैंने जीवन भर इस संक्ठरों में काम किया कितने सारा पैसा दिया, कितनी सारी सेल ली दी बड़ी मुश्किल से ये इज़त मिली है, बड़ी मुश्किल से भाष्ण दिना का मौका मिला है बड़ी मुश्किल से लोग मुझे साहब कहते हैं, बड़ी मुश्किल से मुझे सर कहते हैं इस मौक्य को कैसे गमाऊं, कैसे छोड़ू इसको, हाँ बात तो मेरी समझ में आती है कि जब तक सब इखटे नहीं होंगे हम बचेंगे नहीं, मगर मैं अपने लालच को कैसे छोड़ू, मैं अपनी पोचन नहीं छोड़ना चाहता, सब मेरे साथ आ जाओ, ये जो चीजें हैं ये हमारा पतन कर देंगी, एक बात साफ साफ अपने दिमाग में सभी लोग इसको डालने, कुछ समय बाद आपके संग्ठनी नहीं रहेंगे, क्योंकि आप एकटे नहीं होंगे, तो आपके जो राइट्स हैं, जो अधिकार हैं, वो खतम हो जाएंगे, भारत में ऐसी स्थि कभी भी आ सकती है, कि एक कानून आए कि कोई भी समाजिक संग्ठन नहीं रहेगा, सारे होलिस हो जाते हैं, कोई भी आर्टिंग संग्ठन नहीं रहेगा, कोई भी पब्लिक का नहीं रहेगा, कोई भी सोसाइडी नहीं रहेगी, आपका खतम हो गया मामला, आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आपने पूरे भारत को जोड़ा नहीं तो बोलेगा कौन सब बिखरे हुएं आपने कोई सीखा नहीं सिखाया नहीं तो जब आप बचोगे ही नहीं तो संग्ठन क्या चलाओगे फिर काय का नेता कैसा नेता फिर आप अपने घर में रहना तो अभी जो सवाल ह अभी सवाल है बचे रहने का बचे रहोगे तो प्रधान रहोगे ना बचे रहोगे तो नेता रहोगे ना बचे रहोगे तो कुछ करोगे ना बचे रहोगे तो आपस में जगड़ोगे ना तो अपना जगड़ना बंद करो क्योंकि जगड़ना भी चायते हो तो बचो तो स बच जाओ फिर जूता ले का डिक डंडा लेकर लड़ना आपकसमे अगर बिना लड़े मजा नहीं आता है तो अब ग viy का समझतो है नहीं संक्ठन बनाया है तो आपकसमे लड़ने के लिए या लोगों की सेवा के लिए सारे संग्ठन आपस में एक दूसरे को नौच रहे हैं एक दूसरे से लड़ रहे हैं और दुस्मन करते रहते हैं पूरे दिन और दुस्मन से नहीं लड़ते वो दुस्मन की जगे खुद ही लड़ते हैं दुस्मन का काम करते रहते हैं ऐसे बेखुप संग्ठन हैं जिसका को तोड़ने वाला चोलोलवानेवाला सबी तो अपरादी है तुम्हे अकल ही नहीं है अपने ही परिवार को तोडोर आधे हो कि हमारा परिवार एक है और अपने ही परिवार की घ्राखन जोड़ने की बात ही तो तुम्हारा दुस्मन तुम्से घबराएगा भी फिर तुम्हें दुस्मन दुस्मन की रटनी लगानी पड़ेगी फिर वो दुस्मन दुस्मन तुमसे आगे दोस्ती कर लेगा खिराब ये समझदार हो गए हैं तो जोडने का काम करो फैल भी कुल बनो और जिंदा रहने क काम करो, तुम जिंदा ही नहीं रहोगे तो तुमारे संग्ठर भी नहीं रहेंगे, तुम सब खतम होने वाले हो, इस सोच को दिमाग में डालो, इसको समझो, आपस में ये बत्तमीया करनी बंद करो, और ये जो तुम इंतियार कर रहे हो न, कि फलाना नेता मरेगा या फलानी नेती मरेगी तो उसके संग्ठर में हम कबजा कर लेंगे ये फलाना आदमी संग्ठर में मरेगा तो मैं प्रधान बन जाओंगा, ये फलाना मरेगा तो मेरा नंबर आएगा, ये बेफकुफियां छोड़ो, किसी के तुमारा इंत्याग करता रहता और उसकी कोई जत भी नहीं होती। गिद्ध मनना बंद करो। महनत करो लोगों को इख टा करो काम करो भावा साल ने का संग्ठित रहो पूरे दिन चलाते हो संग्ठित रहो एक बार खुद पे भी अप्लाई करो। आपस मैं संग्ठनों को तोड़ना फोड़ना बंद करो, इनको जोड़ना जाड़ना शुरू करो, लोगों को जोड़ना जाड़ना शुरू करो, तुमारी मौत तुमारे दरवाजे पर खड़ी हुई है, मर जाओगे तो संग्ठन भी ने रहेगा, इसको दिमाग में डाल लो धन्यवाद कर दो कर दो